अगर आप गवर्नमेंट स्कीम्स का फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो इस एपिसोड में आपको कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में पता चलेगा जिनको जानकर आप बहुत फ़ायदे में रह सकते हैं। इस एपिसोड को मैंने दो हिस्सों में बांट दिया है। पहला, स्मॉल स्केल नेशनल जॉब्स, दूसरा middle scale international and national jobs. Government के इलेक्ट होने से पहले हमने ऐसा बहुत बार सुना है कि बहुत सारी नई अपॉर्चुनिटीज़ आने वाली है, बहुत सारे इंडियन सिटीजन्स की जॉब सिक्योर होने वाली है, पर ऐसा लगा नहीं इन पाँच सालों में। बहुत लोगों ने अपनी जॉब लॉस कर दी, कुछ लोग बेरोजगार हो गए और अब लोग ये पूछते हैं क्या सही में इंडिया में जॉब्स की कमी होने लग गई है। इस वीडियो के पहले हिस्से में स्मॉल स्केल जॉब्स के लिए मैं आपसे कुछ ऐसे गवर्नमेंट स्कीम्स के बारे में बात करने जा रहा हूं जिनको शायद आपने सुना होगा। इनको डिटेल में समझाने के लिए मैं इन सारे स्कीम्स की ऑफिशियल लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। सबसे पहले बात करते हैं skill india की। प्रधानमंत्री कल्याण विकास योजना। इस स्कीम के अंदर ऐसे बहुत सारे इंडियंस हैं जिन्होंने एनरोल करके बहुत फ़ायदा उठाया। मैंने काफ़ी रिपोर्ट्स पढ़ी जिनमें ये देखा गया कि बहुत बेरोजगार इस प्रोग्राम के अंदर skill india में एनरोल करके उन्होंने अपने लाइफ को सेव कर लिया। ऐसा ही बेनिफिट Employment एक्सचेंज में खुद को रजिस्टर करने पर मिलता है। अगर आप एक स्मॉल स्केल जॉब चाहते हैं गवर्नमेंट स्कीम्स का फ़ायदा उठाकर, तो आपको अपने नज़दीकी डिस्ट्रिक्ट स्किल ट्रेनिंग सेंटर जाकर एक प्रोग्राम चूज़ करना होगा। उस प्रोग्राम को कंप्लीट करने के बाद आपको प्लेसमेंट मिल जाती है। इसके बारे में अगर आपको ज़्यादा जानना है तो मैं उसकी ऑफिशियल लिंक आपके साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा। ये हो गई स्मॉल स्केल जॉब के लिए। अगर आपने क्लास टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ या फिर अंडर ग्रेजुएट तक कोई डिग्री की है तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करता हूँ कि आप खुद को Employment एक्सचेंज में रजिस्टर कर लें। इससे क्या होगा, आपके डिस्ट्रिक्ट में जब भी कोई गवर्नमेंट जॉब या फिर कोई कॉन्ट्रेक्चुअल प्राइवेट सेक्टर या पब्लिक सेक्टर की जॉब निकलती है तो आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। ये दोनों डिवीजन स्मॉल स्केल जॉब के लिए है। अब बात करते हैं मिड सेक्शन जॉब या फिर उन लोगों के लिए जिन्होंने हायर एजुकेशन किया है। Employment एक्सचेंज में खुद को रजिस्टर करने से ये तो एक फ़ायदा है कि आपके डिस्ट्रिक्ट में कोई भी कॉन्ट्रेक्चुअल या फिर पब्लिक सेक्टर जॉब आए तो आपको इसके बारे में पता चल जाता है। और आप हमेशा अपने स्टेट के लोकल न्यूज़पेपर्स को फॉलो कीजिए। उनमें एक कॉलम आता है जहाँ पर जॉब एडवर्टीजमेंट होता है, उनको देखकर आपको पता चल जाएगा कि कहाँ कहाँ किस डिविजन्स में अभी करंटली जॉब की ओपनिंग है। फिलहाल ही में जिन माइग्रेंट्स लोगों ने एक स्टेट से दूसरे स्टेट में मूव किया, इन्होंने अपनी जॉब गंवा दी और बहुत लोग ऐसे हैं जो अभी अनएम्प्लॉयड हैं। इस वीडियो को बनाने का मेन मोटिव ये है कि अगर आप सेटल्ड हो आप अगर किसी ऐसे लोगों को जानते हो जिनको जॉब की ज़रूरत है तो आप ये आइडिया उन तक शेयर कर सकें। अच्छा, तो फिर वापस बात करते हैं हम लोग दूसरे डिवीजन के बारे में। पहले डिवीजन में skill india और Employment एक्सचेंज में रजिस्टर होने से स्मॉल स्केल जॉब्स का फ़ायदा आप उठा सकते हैं। दूसरे डिवीजन में हम बात करने वाले हैं national and international new job opportunities के बारे में। ऐसा कुछ दिनों पहले मैंने सुना था कि प्रधानमंत्री के रेगुलरली फॉरेन ट्रिप्स की वजह से किसी एयरलाइंस को बहुत नुकसान उठाना पड़ रहा है, पर उनका जो ये ट्रिप्स होता है इंडिया से बाहर की कंट्री में, ये कोई बस हैंडशेक के लिए नहीं जाते हो। ये जो उनका ट्रिप होता है इंडिया से बाहर, ये दूसरी कंट्री के प्रेसिडेंट्स, डेलीगेट्स, फाइनेंस मिनिस्टर्स के साथ बस हाथ मिलाने के लिए नहीं जाते। ये मीटिंग्स होती है ताकि वो दूसरी कंट्री से इंडस्ट्रियलिस्ट कंपनीज को अपनी कंट्री में ला सके और नई जॉब्स क्रिएट कर सके इंडियंस के लिए। अब इस पूरे सिचुएशन में U S A and China trade war के बाद बहुत सारी ऐसी कंपनीज, आउटलेट्स, फ्रेंचाइजीज है जो चाइना से अपनी प्रोडक्शन और बिजनेस बाहर दूसरी कंट्री में शिफ्ट करना चाहती है। इस कंपटीशन के चलते हुए Vietnam, Indonesia, Myanmar, Taiwan, Bangladesh, इन सभी लोगों ने उन नई कंपनीज को अप्रोच करना शुरू कर दिया। इस रेस में इंडिया भी पीछे नहीं रहा। ये सारी मीटिंग्स इन्हीं वजह से की जाती थी ताकि वो फॉरेन कंपनीज को इंडिया में ला सके। अब ऐसा भी सुनने में आ रहा है कि इंडिया में एक ऐसी जगह है जिसे रिजर्व कर दिया गया है नई कंपनीज के लिए। जब बाहर से नई कंपनीज इंडिया में आएंगी तो साथ ही नई जॉब्स लेकर आएंगी। जिन लोगों ने अंडर ग्रेजुएशन और अंडर ग्रेजुएशन से ऊपर मास्टर डिग्री, पी एच डी या फिर किसी और सब्जेक्ट्स में मास्टरी पाई है, उन लोगों के लिए अब जॉब्स अवेलेबल होंगी। ये दोनों चीज़ें तो हो गई कि गवर्नमेंट स्कीम्स का आप फ़ायदा उठाकर कैसे किसी कंपनी में ज्वाइन हो सकते हैं, भले ही वो स्मॉल सेक्टर जॉब हो या फिर लार्ज स्केल जॉब हो। इन दोनों के बीच में एम एस एम ई ये स्कीम भी उन लोगों को एंकरेज करता है जो खुद के लिए नया बिजनेस शुरू करना चाहते हैं। जैसा कि इंडिया में अभी ये एंकरेज किया जाता है कि लोग अपनी खुद की बिजनेस स्टार्ट करें, खुद के प्रोड्यूस को सपोर्ट करें ताकि इंडिया की इकोनॉमी ग्रो हो और साथ ही आप भी ग्रो कर सकें। एम एस एम ई के स्कीम के फ़ायदे उठाने के लिए आपको जो इन्फॉर्मेशन चाहिए होंगी उनके लिंक्स भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आपको skill India programs, employment exchange registration, M S M E से रिलेटेड प्रोग्राम्स और कुछ नई कंपनियां जो इंडिया में अभी शिफ्ट हो रही है, इनके बारे में जो इन्फॉर्मेशन चाहिए होंगी ये सारी डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। और वैसे भी इंडिया में कुछ ऐसे नेशनल कंपनीज हैं जो हर साल वैकेंसीज निकालती है, जैसे कि Indian railway, Indian Armed Force, Indian Post, S B I, Indian Oil Corporation, Bharat Petroleum Corporation, Hindustan Petroleum Corporation, Oil and Natural Gas Corporation, ये सारी कंपनीज हैं जो कि हर साल बहुत सारी वैकेंसीज निकालती है। तो अगर आपको इन लोगों के बारे में, इनकी वैकेंसीज के बारे में जानना है, अपडेट रहना है, तो आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट्स के करियर सेक्शन को या फिर इनके नोटिस सेक्शन में नई वैकेंसीज के एडवर्टाइजमेंट को फॉलो करते रहना चाहिए। और हमेशा अपने लोकल न्यूज़पेपर्स के एडवर्टाइजमेंट में जॉब वैकेंसीज के डिटेल्स को फॉलो करते रहिए। और इंडिया में कुछ ऐसे प्राइवेट सेक्टर कंपनीज हैं जो कि बहुत नए लोगों को रिक्रूट करती हैं, जैसे कि फ़िलहाल ही में क्वेस कॉरपोरेशन, बेंगलोर की एक कंपनी जो अभी सबसे ज़्यादा रजिस्टर्ड एम्प्लॉय के साथ नंबर वन में है। उसके बाद T C S, Infosys, I B M and Wipro, इन सारी कंपनीज, इनमें उन लोगों को आसानी से जॉब मिल जाएंगी जो क्वालिफाइड है और अभी फ़िलहाल जॉब हंटिंग कर रहे हैं। तो आपको क्या लगता है, skill India, employment exchange, M S M E या फिर इंटरनेशनल कंपनीज जो इंडिया में मूव कर रही है, क्या इनके आने के बाद इंडिया के लोगों को जॉब्स की कमी होंगी? आप अपने थॉट्स कमेंट बॉक्स में काइंडली शेयर कीजिए।
यहां बहुत अच्छी बातें बताई गई, मेरे लिए अत्यंत संतोष और आनंद।
आज के लिए इतना ही। आपसे फिर मिलूंगा एक नए एपिसोड में। तब तक के लिए टेक केयर।